ओम शांती, देट 11.08.2024, प्रातह मुरली, अव्यक्त बाप्तादा, रिवाइस देट 4.02.2001, मधुबन, समय प्रमाण स्वराज अधिकारी बन सर्व रूहानी साथन तीवरगती से कार्य में लगाओ, आज बाप्तादा, विश्व के सर्व तरफ के अपने स्वराज अधिकारी बच्छों की राच्य सभा देख रहे हैं, हर एक स्वराज अधिकारी, पवित्रता की लाइट के ताज धारी, अधिकार के इस्प्रुती के तिलक धारी, अपने अपने भ्रुकुटी के अकल दिखाई दे रहे है। इस समय जितना स्वराच अधिकार अनुभव करते हो उतना ही भविष्य विश्वराच अधिकारी है ही है। वा मेरा भविश्य क्या वा अपके स्वराच की स्थिती द्वारा स्वयम ही देख सकते हो बाप दादा हर एक पच्चे के सदा स्वराच की स्थिती को देख रहे थे निरनतर हर करम करते हुए लाकेक अलोकिक कारी करते हुए स्वराच अधिकारी का नशा कितना समय और किस परसेंटेश में रहता है क्योंकि कई बच्चे अपने स्वराच के स्थिती को संकल्प रूप में याद करते है मैं आत्मा अधिकारी हूँ एक हे संकल्प में सोचना बार पार स्मृति को रिफ्रेश करना मैं हूँ दूसरा है अधिकार के स्वरूप में स्वयम को अनुभव करना और इन कर्मेंद्रियों रूपी कर्मचारी मन पुद्धी संचकारूपी सहयोगी सातियों पर राज्य करना अधिकार से चलाना जैसे आप सभी बच्चे अनुभवी हो कि हर समय बापदादा श्रीमत पर चला रहा है और आप सभी श्रीमत प्रमान चल रहे हो चलाने वाला चला रहा है चलने वाले चल रहे हो ऐसे हे स्वराच अधिकारी अत्माएं क्या आपके स्वराच्य में आपकी सर्व कर्मेंद्रिया अर्थात कर्मचारी आपके मन, बुद्धी, संसकार सहयोगी साथी सभी आपके ओर्डर में चल रहे है एक तो कर्मेंद्रिया थोड़ा नाज दखड़ा तो नहीं दिखाती आपका राच्य लौ और ओर्डर के बचाए लव और लौ में यथार्त रिती से चल रहा है क्या समझते हैं चल रहा है या थोड़ी आना कानी करते है जब कहती ही हो मेरा हाथ, मेरे संसकार, मेरी बुध्धी, मेरा मन तो मेरे के उपर मैं का अधिकार है कि कब मेरा अधिकारी बन चाता कब मैं अधिकारी बन चाती समय प्रमान हे स्वराची अधिकारी अभी सदा और सहच अकाल तक्तनशीन बनो तब ही अन्यात्मों को बाप द्वारा जीवन मुक्ती और मुक्ती का अधिकार तीवरगती से दिला सकेंगे समय के पुकार अब तीवरगती और बेहत की है चोटी से रिहरसल देखी सुनी एक ही साथ बेहत का नक्षा देखाना चिल्लाना भी बेहत, मरना भी बेहत मरने वालों के साथ साथ जीने वाले भी अपने जीवन में परेशानी से मर रहे है ऐसे समय पर आप स्वराची अधिकारी आत्मों का क्या कार्य है चिक करो जैसे स्थूल साथनों के लिए बताते है भूकम आवे तो यह करना तूफन आवे तो यह करना आग लगे तो यह करना वैसे आप श्रेश्ट आत्मों के पास जो साथन है सर्वशक्तिया, योग का बल, स्निह का चुम्बक यह सब साथन समय के लिए तयार है सर्वशक्तिया है किसको शांती की शक्ती चाहिए लेकिन आप और कोई शक्ती दे दो तो वह संतुष्ट होगी जैसे किसको पानी चाहिए और आप उसको 36 प्रकार के भोचन दे दो तो क्या वह संतुष्ट होगा तो एवरेडी बनना सिर्फ अपने अशरीरी बनने के लिए नहीं वह तो बनना ही है लेकिन जो साथन स्वराच अधिकार से प्राप्त होए है परमात्मा वर्से में मिले है वह सब अधिकार एवरेडी है एसे तो नहीं जैसे समाचारों में सुनते हो कि जो मिशीनरी इस समय चाहिए वह फौरन से आने के बाद कारी में लगाया गया तो साथन एवरेडी नहीं रहे न सर्व साथन समय परकार्य में नहीं लगा सके कितना नुकसान हो गया तो है विश्व कल्यानी विश्व परिवर्तक आत्माए सर्व साथन एवरेडी है सर्व शक्तिया आपके ओर्डर में है और्डर किया अर्थात संकल्प किया निर्नाई शक्ती तो सेकंड से भी कम समय में निर्नाई शक्ती हासर हो जाए कहे स्वराज अधिकारी हासर ऐसे और्डर में है या एक मिनिट अपने में लाने में लगेगा फिर दूसरे को दे सकेंगे अगर समय पर किसको जो चाहिए वह नहीं दे सके तो क्या होगा तो सभी बच्चों के दिल में यह संकल्ब तो चल ही रहा है आगे क्या होना है और क्या करना है होना तो बहुत कुछ है सुनाया ना यह तो रिहर्सल है यह चे मास के तयारे की घंटी बजी है घंटा नहीं बजा है पहले घंटा बजेगा फिर नगाड़ा बजेगा डरेंगे थोड़ा थोड़ा डरेंगे शक्ती स्वरूप आत्मों का क्या स्वरूप दिखाया है शक्तियों को शक्ती स्वरूप में पांड़ भी आ गए तो शक्तियां भी आ गई सदा शक्तियों को कोई को चार भुचा, कोई को चे पुझा, कोई को आट भुचा, कोई को सोला पुझा, साधारर नहीं दिखाते हैं यह भुचाए सर्वशक्तियों का सूचक है इसलिए सर्वशक्तिवान द्वारा प्राप्त अपनी शक्तियों को इमर्ज करो इसके लिए यह नहीं सोचो कि समय आने पर इमर्ज हो जाएंगी लेकिन सारे दिन में स्वयम प्रति भिन भिन शक्तियां यूस करके देखो सबसे पहला अप्यास स्वराच्य अधिकार सारे दिन में कहां तक कार्य में लगता है मैं तो हूँ ही आत्मा मालिक या नहीं मालिक होके ओर्डर करो और चिक करो कि हर करमेंद्रिया मुझ राजा के लव और लौ में चलते है ओर्डर करे मनमना भव और मन चाये निकिटव और वेस थोट्च में क्या यह लव और लौ रहा ओर्डर करे मधुरता स्वरूप बनना है और समस्या अनुसार परिस्थिती अनुसार क्रोध का महारूप नहीं लेकिन सोक्ष्म रूप में भी आवेश वर चिटचड़ा पन आ रहा है क्या यह ओर्डर है ओर्डर में हुआ ओर्डर करे हमें निर्मान बनना है और वायमंडल अनुसार सोचो कहां तक दब कर चलेंगे कुछ तो दिखाना चाहिए क्या मुझे ही दबना है मुझे ही मरना है मुझे ही पदलना है क्या यह लव और ओर्डर है? इसलिए विश्व के उपर चिल्लाने वाले दुखी आत्मों के उपर रहम करने के पहले अपने उपर रहम करो. अपना अधिकार संभालो. आगे चल आपको चारो और सकर्ष देने का वाइब्रेशन देने का मनसात्वारा वायुमंडल बनाने का बहुत कारी करना है. पहले भी सुनाया कि अभी तक जो जो जहां तक सेवा के निमित है बहुत अच्छी की है और करेंगे भी. लेकिन अभी समय प्रमान तीवरगती और बेहत सेवा की आवशक्ता है. तो अभी पहले हर दिन को चेक करो स्वराच अधिकार कहां तक रहा। आत्मा मालिक होके कर्मेंद्रियों को चलाए. स्वरूप में नशा रहे तो स्वतह ही यह सब कर्मेंद्रिया आपके आगे जी हासिर, जी हसूर स्वतह ही करेंगी. मेहनत नहीं करनी पड़ेगी. आज व्यर्थ संकल्प को मिटाओ, आज संसकार को मिटाओ, आज निर्नय शक्ती को प्रकट करो, एक थक से सब कर्मेंद्रिया और मन बुधी संसकार जो आप चाहते हैं वह करेंगी. अभी कहते हैं न, बाबा चाहते तो यह है, लेकिन अभी इतना नहीं हुआ. फिर कहेंगे, जो चाहते हैं वह हो गया. सहज, तो समझा क्या करना है? अपने अधिकार की सिधियों को कार्य में लगाओ. ओर्डर करो संसकार को. संसकार आपको क्यों ओर्डर करता? संसकार नहीं मिटता. क्यों? बंधा हुआ है संसकार आपके ओर्डर में. मालिकपन लाओ. तो औरों के सेवा की बहुत-बहुत-बहुत-बहुत आविशकता है. यो तो कुछ भी नहीं है. बहुत नासुक समय आना ही है. ऐसी समय पर आप उर्टी कलादवारा, फरिष्टा बन, चारों और चक्कर लगात जिसको शांती चाहिए, जिसको खुशी चाहिए, जिसको संतुष्टता चाहिए, फरिष्टे रूप में सकाश देने का चक्कर लगाएंगे और वह अनुभव करेंगे. जैसे अभी अनुभव करते हैं ना, पानी मिल गया, बहुत प्यास मिटी, खाना मिल गया, टेंट मिल मिल गया, सहारा मिल गया, ऐसे अनुभव करेंगे फरिष्टों द्वारा, शांती मिल गई, शक्ती मिल गई, खुशी मिल गई. ऐसे अंतह वाहक अर्थात, अंतिम स्थिती, पावफल स्थिती आपका अंतिम वाहन बनेगा. और चारों और चक्कर लगाते, सबको शक्तिया देंगे, साधन देंगे अपना रूप सामने आता है इमर्ज करो कितने फरिष्टे चक्कर लगा रहे है सकाश दे रहे है तब कहेंगे जो आप एक के बचाते होना शक्तियां आ गई शक्तियों द्वारा ही सर्वशक्तिवान स्वतह ही सित्ध हो जाएगा सुना जो अब तक किया जो चला वा समय प्रमान अच्छे ते अच्छा हुआ अब आगे और अच्छे ते अच्छा होना ही है अच्छा घबराए तो नहीं समाचर सुनके देखके घबराए यद तो कुछ नहीं है आपके पास सब कुछ है और यह कुछ भी नहीं है लेकिन फिर भी आपके भाई बहने है इसलिए उन्हों की सेवा करना भी अच्छा है अभी राज अधिकार अकल तक्त में बेठे रहो नीचे उपर नहीं आओ फिर देखो गावन्मेंट को भी साक्षातकार होगा यही है यही है यही है तक्त से उत्रो नहीं अधिकार छोडो नहीं अधिकार हर समय चलाओ स्वाप पर दूसरों पर नहीं दूसरे पर नहीं चलाना अच्छा नए नए बच्चे भी बहुत आये है वृध्धी तो होनी ही है जो इस कल्प में इस बारी पहले बारी आये है वह हाथ उठाओ अच्छा किया हिम्मत रखके पहुंच गए तो पहुंच गए ना जो बैट गए वह बैट गए और हुआ कुछ भी नहीं हिम्मत बहुत आवश्यक है कोई भी कारी में हिम्मत है तो समझो सफलता है हिम्मत कम सफलता कम इसलिए हिम्मत और निर्भई भाई में नहीं आना या क्या हो रहा है मर रहा है कोई तो वह मर रहा है भाई आपको आ रहा है निर्भई ठीक है उसको शांती का सहयोग दो उस आत्मा को रहम दिल की भावना से सहयोग दो भाई में नहीं आओ भाई सबसे बड़ेते बड़ा भूत है और भूत निकल सकते है भाई का भूत बहुत मुश्किल निकलता है किसी भी पात का भाई सिर्फ मरने वालों का भाई नहीं कई बातों का भई होता है जो अनेक प्रकार के भई है अपनी कमजोरी के कारण भी भई होता है उन सब में निर्भई बनने का जो सहित सादन है वह है सदा साफ दिल, सची दिल तो भई कभी नहीं आईगा जरूर कोई दिल में बात समाई हुई होती है जिससे भई होता है साफ दिल, सची दिल तो साहिब रासी और सर्व भी रासी अच्छा, नए नए आने वाले बच्छों को नए जीवन में परमात्मा भाग के प्राप्त करने की मुबारक हो अच्छा, फॉरन के भी बहुत आये है फॉरन ग्रूप हाथ उठाओ, करीब 700 आये है भले पधारे, वेलकम महाराष्ट्रा आंत्रप्रदेश की सेवा है महाराष्ट्रा वाले हाथ उठाओ चार हसार आये है तो चार हसार को चार पदम बार मुबारक हो अच्छा किया है हर ग्रूप की अपनी अपनी सेवा की शोभा है क्योंकि सेवा के पहले तो परीवार के सामने नस्टीग आने का गोल्डन चांस मिलता है चांस मिलता है ना? नहीं तो कौन पूछेगा महराष्ट्रा है या आंद्रा है लेकिन विशेष सेवा का चांस लेने से परिवार के दादियों के दादाओं के सामने आते है और खुशी भी होती है क्यों खुशी होती है कारण देखो सिंटर पर सेवा करते हो कितनों की चलो जादा से जादा 50-100 और यहां जब सेवा करते हो तो हजारों की सेवा करते हो और हजारों की सेवा के रिटर्न में जो सबकी दुआई मिलती है न बहुत अच्छी सेवा की यह दुआई निकलती है वह दुआए एक तो वर्तमान समय में खुशी दिलाती है और दूसरा जमा भी होती है डबल फाइदा है इसलिए जिन्होंने सेवा की तो सेवा का मेवा खुशी भी मिली और जमा का खाता भी जमा हुआ डबल फाइदा हो गया ना अभी मेचौरिटी सब सोन अच्छा सीख भी गये है अभ्यास हो गया है अच्छा अच्छा किया मुबारक है सौ कुमारियों का समर्पन है अच्छा सौ कुमारिया उठो सभी देखो जहां भी टीवी है वहा दिखाओ अच्छा है वैसे तो समर्पन तो है है लेकिन समर्पन का पक्का स्टांप लगना है यह ओल्माइटी गाव्न्मेंट का स्टांप मिट नहीं सकेगा पका है ना पका पका जो समझते है बहुत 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 पका है वह ऐसे हात हिलाओ बहुत पका महाराश्च्र है कोई महानता तो दिखाएगा ना बहुत अच्छा बापताद के तरफ से बहुत बहुत अरब खरब बार मुबारक हो बधाई हो अच्छा अभी एक सिकन में फरिष्टा बन विशेश जहां यह अर्थक्विक हुई है उन चारों तरफ फरिष्टा बन उर्ती कला द्वारा शांती शक्ती और संतुष्टता की सकाश फैला के आओ चक्का लगा कर आओ एक सिकन में सबकी सब चक्का लगा के आओ अच्छा ड्रिल चारों और के देश और विदेश के फरिष्टी रूप में विराजमान स्व अधिकारी बच्चों को सदा लव और लौ से अपने सहियों की सोक्षव अस्थोल सहियों की साथियों को चलाने वाले सदा पापतादा द्वारा प्राप्त रूँहानी सधनों को एवर रेडी बनाने वाले मैं आत्मा राजा बन राच अधिकार का अनुभव करने वाले सदा उर्ती कला द्वारा फरिष्टे रूप से चारों और सकाश देने वाले शक्ती स्वरूप आत्मों को सदा साफ दिल, सच्छे दिल द्वारा, निर्भय, निराकारी स्थिती में अनुभव करने वाले विश्व कल्यानी, विश्व परिवर्थक आत्मों को बाप दाद का याद प्यार और नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी मातपिता बाप दादा को याद प्यार गुट मॉर्निंग और नमस्ते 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 दादियों से आप सबको खुशी हो रही है ना हमारी निमत दादियां दादे सामने आये है तो खुशी है ना कि आप भी आने चाहते है और ही सामने अच्छा है सामने वालों को स्याक्ता देखते है यहां तो ऐसे करना पड़ेगा और सामनी वालों को तो बार-बार देख रहे है अच्छा जग्दीश भाई से सभी ठीक है सबसे अच्छी बात है अपने को शरीर सहित बाप के हवाले कर लिया वैसे तो बाप को अपना सब दे दिया है दे दिया है ना कि देना है आप लोगों ने निमत आत्मों ने तो दिया है तब आपको साका रूप में फॉलो कर रहे है साका रूप में महारतियों को देख सबको शक्ती मिलती है तो यो सारा ग्रूप क्या है? शक्ती का स्त्रोथ है है ना? दादी जानकी कह रही है चलाने वाला बहुत रमस बास है। रमस बास नहीं, रमस बास नहीं होता तो इतनी वृति कैसे होती। बाप कहते है चलने वाले भी बाप से ज्यादा चत्तुर सुजान है। अच्छा, सभी सदा एक शब्द दिल से काते रहते, मेरा बाबा, या गीत काना सबको आता है ना, मेरा बाबा, या गीत काना आता है, सहच है ना, मेरा कहां और अपना बना लिया। बाप कहते है बच्चे बाप से भी होशियार है। क्यों? भगवान को बांथ लिया है दादी जानकी से। बांथा है ना, तो बांथने वाले शक्तिशाली हुए या बंथने वाला कौन शक्तिशाली हुई? बांथने वाले ने सिर्फ तरीका आपको सुना लिया कि ऐसे बां तो बंध जाओंगा, अच्छा, ओम शांति, वर्दान स्वयम को निमत समझ व्यर्थ संकल्प व्यर्थ वृत्थी से मुक्त रहने वाले विश्वकल्यान कारी भव, मैं विश्वकल्यान के कारी अर्थ निमित हो, इस जीम्मेवारी के स्मुती में रहो तो कभी भी किसी के प् व्यर्थ संकल्प वा व्यर्थ वृत्ति नहीं हो सकती। जिम्मेवार आत्माएं एक भी अकल्यानकारी संकल्प नहीं कर सकते। एक सेकंड भी व्यर्थ वृत्ति नहीं बना सकते। क्योंकि उनकी वृत्ति से वायुमडल का परिवर्तन होना है। इसलिए सर्व के प्रति उनकी शुब भावना, शुब कामना स्वतह रहती है स्लोगन अज्यान की शक्ति क्रोध है और ज्यान की शक्ति शांती है ओं शांती